दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि कुछ दिन पहले जर्मन चांसलर ओलाफ शॉल्स भारत के दौरे पे आए थे। इवन रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि उनके साथ करीब करीब जर्मनी से 700 से 800 अधिकारियों का भी एक डेलीगेशन आया था और इस दौरे का असल मकसद था भारत के साथ अपने डिफेंस कोऑपरेशन को एनहेंस करने के साथ साथ भविष्य में भारत को हथियार बेचना। और यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल जर्मनी का जो फोकस है वो प्रोजेक्ट 75 आई मतलब इंडियन नेवी के नेक्स्ट जनरेशन के डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों का प्रोजेक्ट है, जिसके अंतर्गत ऑलरेडी जर्मनी के तरफ से अपने सोफिस्टिकेटेड सबमरीनों का ऑफर किया जा चुका है। पर रिपोर्टों में अब क्लेम किया जा रहा है कि जर्मनी भारत के सामने एक नया हाइब्रिड सबमरीनों का ऑफर कर रहा है, जो बेसिकली Type-212CD और Type-214 जैसे सबमरीनों का एक Fusion होगा। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक ओलाफ शॉल्स के भारत दौरे से कुछ ही दिन पहले जर्मनी के कंपनी टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम्स के तरफ से एक नए सबमरीन के मॉडल को शोकेस किया गया था और इस सबमरीन का ऑफर भारत के सामने रखा गया है। रिपोर्टों में क्लेम किया जा रहा है कि ये जो सबमरीन है ये काफी हद तक Type-212CD सबमरीनों के साथ मैच करता है, जो कि करंटली जर्मनी और नॉर्वे के लिए डेवलप किया जा रहा है। हालांकि टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम्स के तरफ से ये कंफर्म नहीं किया गया है कि ये Type-212CD सबमरीनों के बेस पे है या फिर संपूर्ण एक नया सबमरीन है जिसे कि भारत के लिए डिजाइन किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों, सबमरीन के मॉडल को देख के काफी हद तक जहां पे ये लग रहा है कि ये Type-212CD सबमरीनों के बेस पे है, तो वहीं पे सबमरीन के हल के डिजाइन को देखते हुए ये लग रहा है कि ये Type-212CD से थोड़ा अलग भी है, क्योंकि इसके जो हल का डिजाइन है वो काफी स्टेल्थी है, जो कि एकॉस्टिक सिग्नेचर को कम करने के साथ साथ सोनार के जो साउंड वेव है उससे भी एब्जॉर्ब करेगा और सबमरीनों को पानी के नीचे लगभग लगभग अनडिटेक्टेड बनाएगा। हालांकि दोस्तों, टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम्स के कुछ अधिकारियों की तरफ से अनऑफिशियली मीडिया को ये जानकारी दिया गया है कि ये जो सबमरीन है ये काफी हद तक Type-212CD के साथ मैच तो करता है, लेकिन ये Type-212CD से अलग और एक तरीके से हम कह सकते हैं कि Type-212 और Type-214 जैसे सबमरीनों के कॉम्बिनेशन के तहत बनाया जा रहा है ताकि इन सबमरीनों को और बेहतर बनाया जा सके। और रिपोर्टों में यह भी क्लेम किया जा रहा है कि जर्मनी इन सबमरीनों में एक नया एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टमों को लगाना चाहता है, जो कि फिलहाल अंडर डेवलपमेंट है। रिपोर्टों के मुताबिक यह नया सबमरीन Type-212CD और Type-214 का एक Fusion होगा, मतलब इन सबमरीनों का जो एक्सटीरियर है वो Type-212CD से लिया गया है, जबकि इसके जो इंटीरियर या फिर कहे तो इंटरनल इक्विपमेंट है वो Type-214 सबमरीनों का होगा। और जर्मनी के कंपनी टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम्स के तरफ से इन दोनों सबमरीनों के Fusion के तहत नए सबमरीनों को डिजाइन करने का इरादा इसलिए रखा गया है ताकि सबमरीनों के इंटरनल और एक्सटर्नल इक्विपमेंटों के डेवलपमेंट के लिए अधिक खर्चा ना करना पड़े और एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी का उपयोग करके ही बजट फ्रेंडली तरीके से इन सबमरीनों को बनाया जा सके ताकि इंडियन नेवी के बजट में भी ये सबमरीन फिट आए। हालांकि दोस्तों, Type-214 सबमरीनों को भी अगर देखा जाए तो जर्मनी के द्वारा इसे U-212 और U-209 के बेस पे ही बनाया गया है, लेकिन ये एक बजट फ्रेंडली सबमरीन है, जिस वजह से इन सबमरीनों को टेक्नोलॉजी और बजट के एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन के रूप में भी देखा जाता है।
जबकि दूसरी तरफ़ Type-212CD सबमरीनों को देखा जाए तो ये जर्मनी के द्वारा डेवलप किया हुआ सबसे सोफिस्टिकेटेड और एक स्टेल्थ सबमरीन है और इसका हल्का डिज़ाइन ऐसा है कि ये एकॉस्टिक सिग्नेचर को कम पैदा करता है और दूसरी तरफ़ सोनार से निकलने वाले वेब को भी एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे कि सबमरीनों को पानी के नीचे लगभग लगभग अनडिटेक्टेड तरीके से ऑपरेट किया जा सकता है और ऐसा सबमरीन अगर इंडियन नेवी के बेड़े में शामिल होगा तो नो डाउट इंडियन नेवी के अंडर वाटर कैपेबिलिटी में काफ़ी बढ़ोतरी होगा। अब दोस्तों, दोनों सबमरीनों के मिश्रण के रूप में जिन नए सबमरीनों को बनाया जा रहा है, कुछ एक्सपर्टों के मुताबिक इन सबमरीनों को Type-214 एनजी मतलब नेक्स्ट जनरेशन सबमरीन के रूप में दर्शाया जा सकता है, जो कि इंडियन नेवी के लगभग सभी तरीके के रिक्वायरमेंटों को पूरा करने में समर्थ होगा। हालाँकि आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूँ कि जर्मनी के द्वारा ऑलरेडी अपने सबमरीनों का ऑफ़र भारत के सामने रखा जा चुका है और इंडियन नेवी के तरफ़ से भी जर्मन टेक्नोलॉजियों को ऑलरेडी जांचा जा चुका है, लेकिन इंडियन नेवी के तरफ़ से अब तक कौन से सबमरीन खरीदा जाएगा इसका कोई डिसीज़न नहीं लिया गया। जर्मनी के सामने फ़िलहाल सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो है स्पेन के नेवेंशिया ग्रुप, जो कि भारत के सामने एस एटी प्लस क्लास के सबमरीनों का ऑफ़र किया है। जबकि आप लोगों के जानकारी के लिए यह भी बता दूँ कि कुछ मीडिया रिपोर्टों में यह भी सजेस्ट किया जा रहा है कि नेवी फ़िलहाल जर्मन और स्पेनिश सबमरीनों से खुश नहीं है और इन सबमरीनों में वर्टिकल लॉन्चिंग सेल और कुछ एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टमों को लेकर इश्यूज़ है, जिसके वजह से फ़िलहाल ये जो प्रोजेक्ट 75 आई है, ये और अधिक सोफिस्टिकेटेड हो चुका है। हालाँकि दोस्तों ऑफिशियली अब तक ऐसा कोई खबर नहीं आया है जिससे कि हम ये अंदाज़ा लगा सके कि नेवी कौन सा सबमरीन खरीदेगा या फिर इन दोनों सबमरीनों से नेवी खुश है या नहीं। पर जिस तरीके से दो अलग अलग तरीके के सबमरीन रहने के बावजूद जर्मनी के तरफ़ से दोनों सबमरीनों के कॉम्बिनेशन के रूप में एक नए सबमरीन को बनाने का बात कहा जा रहा है, ये असल में दर्शाता है कि जर्मनी के ये जो दो सबमरीन है, इसमें शायद उस तरीके के कैपेबिलिटी नहीं है जो कि इंडियन नेवी के रिक्वायरमेंट को पूरा कर सके। पर Fusion के तहत अगर सबमरीन को बनाने का बात कहा जा रहा है तो एक बात ये साफ़ हो चुका है कि Type-212 और Type-214 जैसे सबमरीनों के पास कुछ ऐसा क्षमता है जो कि इंडियन नेवी के रिक्वायरमेंटों के तहत है और दोनों में ही जो कमी है वो एक दूसरे के द्वारा पूरा किया जा सकता है। अब दोस्तों एक तरफ़ जहाँ पे जर्मनी, अब दोस्तों एक तरफ़ जहाँ पे रिपोर्टों में क्लेम किया जा रहा है कि जर्मनी के द्वारा इंडियन नेवी के रिक्वायरमेंट को देखते हुए नए सबमरीनों के डिज़ाइन को लेकर काम किया जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ रिपोर्टों में यह भी क्लेम किया जा रहा है कि जर्मनी भारत के साथ अपने डिफेंस रिलेशनशिप को इतना स्ट्रॉन्ग और इतना करीबी बनाना चाहता है कि भारत को और रशिया के ऊपर हथियार लेकर डिपेंडेंट होना ना पड़े। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक जर्मनी भारत को रशियन हथियारों से इंडिपेंडेंट या फिर कहे तो फ्री रखने के लिए बड़े बड़े हथियार तक बेचने के लिए तैयार है और भारत के साथ एक नया मिलिट्री कोऑपरेशन के तरफ़ फोकस कर रहा है। अब दोस्तों, जिस तरीके से जर्मन चांसलर ओलाफ शॉल्स का भारत दौरा और इस दौरे में 800 अधिकारियों के डेलीगेशन आने का बात कहा जा रहा है, वो भी दर्शाता है कि जर्मनी किस तरीके से भारत के साथ हथियारों के डील को लेकर सीरियस है।
अब दोस्तों, एक समय था जब जर्मनी भारत को हथियारों को बेचने को लेकर अनाकनी करता था और अगर जर्मनी की तरफ़ से भारत को कुछ हथियार बेचा भी जाता था तब भी वो टेक्नोलॉजिकली सोफिस्टिकेटेड नहीं होता था। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जर्मनी काफ़ी कम मात्रा में ही हथियार भारत को बेचता था और वो भी टेक्नोलॉजिकली ऑब्सोलेटेड हथियार। पर समय गुजरने के साथ साथ जर्मनी को भी ये महसूस हो चुका है कि अगर हथियारों के एक्सपोर्ट मार्केट में जर्मनी को टिका रहना है तो भारत का कोऑपरेशन अब ज़रूरी है और भारत के साथ हथियारों के डील को साइडलाइन करके जर्मनी कभी भी हथियारों के एक्सपोर्ट के मार्केट में टिका नहीं रह सकता। और शायद इसी वजह से ही जर्मनी के द्वारा नए डिफेंस कोऑपरेशन के अंतर्गत भारत के साथ पार्टनरशिप करने का इरादे का ज़िक्र किया जा रहा है और अपने सबसे सोफिस्टिकेटेड हथियार तक को भारत को बेचने का बात कहा जा रहा है। पर दोस्तों, इसके पीछे जर्मनी का एक हिडन एजेंडा ये भी है कि कैसे करके रशिया को भारत से दूर किया जा सके और भारत को रशियन हथियारों से दूर किया जा सके। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि इंडिपेंडेंट के बाद से ही भारत सबसे अधिक मात्रा में हथियार सोवियत यूनियन और रशिया से खरीदता है। और इसी वजह से आज भारत के पास 60 से लेकर पैंसठ परसेंट जो हथियार है वो आइदर सोवियत है या फिर रशियन ओरिजिन है। हालाँकि पिछले कुछ सालों में भारत के द्वारा रशिया से हथियारों को खरीदना कम किया गया है, लेकिन इसके बदले भारत विदेशी हथियार नहीं बल्कि स्वदेशी हथियारों को खरीद रहा है। और अगर कुछ विदेशी हथियार खरीद भी रहा है तो भी मेक इन इंडिया इनिशिएटिव और आत्मनिर्भर भारत के संकल्प के तहत आगे बढ़ाया जा रहा है। और इससे भी जर्मनी को एक बात पता चल गया है कि अगर भारत के साथ डिफेंस डील को अंजाम देना है तो भारत के साथ पार्टनरशिप करना पड़ेगा। दूसरी तरफ़ अगर यूरोप के अंदर रशिया के कट्टर विरोधी देशों को देखा जाए तो सबसे पहले नाम आता है जर्मनी का। और रशिया यूक्रेन का लड़ाई जब से शुरू हुआ है तब से जर्मनी रशिया के उन हर एक इंटरेस्ट को खत्म करने का प्रयास कर रहा है जिससे कि रशिया को इकोनॉमिकली बेनिफिट मिलता हो। हालाँकि दोस्तों, ये जो प्रयास है ये केवल जर्मनी के तरफ़ से ही आगे नहीं बढ़ाया जा रहा है, बल्कि यूरोपियन यूनियन के लगभग सभी देश और रशिया के जो हथियारों का एक्सपोर्ट है वो ज़ीरो हो जाए और रशिया के ऊपर जो आर्थिक प्रतिबंध है उसके वजह से रशिया का कमर टूट जाए। पर दोस्तों, भारत और रशिया के दोस्ती इतना स्ट्रांग है कि केवल भारत के वजह से ही रशिया के जो आर्थिक स्थिति है वो कोई भी देश खत्म नहीं कर पा रहा है। पर अगर भारत को रशिया से दूर ले जाया जाता है तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इससे रशिया को काफ़ी बड़ा झटका मिलेगा और शायद इसी चीज़ का प्रयास जर्मनी के तरफ़ से किया जा रहा है। पर दोस्तों, इससे फ़ायदा केवल भारत को ही होगा, क्योंकि अगर जर्मनी रशिया को रिप्लेस करना चाहता है तो नो डाउट जर्मनी को बड़े मात्रा में ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी और टेक्नोलॉजिकली सोफिस्टिकेटेड हथियार भारत को देना पड़ेगा। ऐसे में फ़ायदा भारत को ही होगा, क्योंकि पिछले कुछ सालों में भारत रशियन ओरिजिन हथियारों से अपने आप को दूर करके वेस्टर्न प्लेटफॉर्मों की तरफ़ आगे बढ़ने का प्लान बना रहा है, ताकि चाइना जैसे देशों को और बेहतरीन ढंग से काउंटर किया जा सके। क्योंकि दोस्तों, चाइना भी एक तरीके से आप कह सकते हैं कि रशियन हथियार या फिर रशियन टाइप के हथियारों का उपयोग करता है तो ऐसे में अगर वेस्टर्न प्लेटफॉर्म भारत के पास आता है तो नो डाउट इससे चाइना को और बेहतरीन ढंग से काउंटर किया जा सकेगा। और इवन ये भी माना जाता है कि वेस्टर्न हथियार चाइना के खिलाफ सबसे स्ट्रॉन्ग हथियार है। और दोस्तों, जर्मनी के इस तरीके के कोलाबोरेशन का जो इरादा है, इससे आने वाले समय में केवल मात्र प्रोजेक्ट 75 आई जैसे प्रोजेक्टों में ही भारत को फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि इसके साथ साथ स्मॉल आर्म्स से शुरू करके एयरक्राफ्ट, फाइटर एयरक्राफ्ट से शुरू करके टैंक जैसे प्रोजेक्टों में भी भारत को काफ़ी मदद मिलेगा, क्योंकि जर्मनी के अंदर एयरबस जैसे कंपनियों का भी काफ़ी अच्छा खासा पकड़ है और जर्मनी स्मॉल आर्म्स निर्माण में भी कई दशकों का एक्सपीरियंस रखता है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि क्या जर्मनी कभी भी भारत से रशिया को रिप्लेस कर पाएगा या नहीं? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।